Hello friends, welcome back to move to career. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम css position के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे मैंने लेफ्ट साइड पे five C S S position mention किए हैं, ठीक है। एंड राइट साइड पे मैंने यहाँ पे z index मेंशन किया है जो कि पोजीशंस के साथ ही यूज़ होता है। और यहाँ पे ट्रांसफॉर्म जो प्रॉपर्टी है इसका यूज़ करके हम जो हमारा एलिमेंट है उसको हॉरिजेंटली एंड वर्टिकली सेंटर करेंगे, वो हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले thank you so much for subscribe my channel and watching my videos. तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में आपने जो मुझे सपोर्ट किया है उसके लिए बहुत बहुत thank you, क्योंकि अभी तक मैं आपको बता दूं कि अभी तक मैं H T M L and C S S के यहाँ पे एट वीडियोस बना चुका हूँ और जिसमें आप लोगों ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया है। Thank you so much for this. ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि लास्ट वीडियो में हमने यहाँ पे C S S pseudo elements के बारे में बात की थी, ठीक है। और ये यहाँ पे जो मैंने पॉइंट्स लिस्ट आउट किए हैं ये सारे सूडो एलिमेंट्स हैं, तो ये सारे मैंने लास्ट वीडियो में कवर किए थे। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर मैंने आपने मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप एक बार लास्ट वीडियो देख लें। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे मैंने विजुअल स्टूडियो कोड में यहाँ पे मैंने पहले से एक H T M L file create करके रख ली है css position के नाम से, और यहाँ पे हम अपनी C S S का कोड लिखेंगे जिसको मैंने यहाँ पे पेज पे यहाँ पे इंक्लूड कर लिया है, ठीक है। और इस पेज को मैंने यहाँ पे अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ यहाँ पे देखिए मैंने लाइव सर्वर से इसको रन कर लिया है, जिसका रिजल्ट हमें यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैं क्या करता हूँ कि इसको हाफ स्क्रीन पे सेट कर लेता हूँ, ठीक है, और इसको भी हाफ स्क्रीन पे सेट कर लेता हूँ ताकि हमें रिजल्ट साथ साथ दिखता रहे, ठीक है फ्रेंड्स। ओके, तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो हमारा टॉपिक है स्टैटिक का, ठीक है, css position static. तो फ्रेंड्स, जो स्टैटिक पोजीशन होती है वो बाय डिफ़ॉल्ट होती है, ठीक है। तो इसको आप यूज़ करो चाहे ना करो तो एक ही बात है, ठीक है। तो ये हमारी जो स्टैटिक होती है वो डिफ़ॉल्ट पोजीशन होती है। तो कई बार इंटरव्यू में भी पूछ लेते हैं कि जो डिफ़ॉल्ट पोजीशन होती है वो कौन सी होती है, तो आप कह सकते हो कि जो स्टैटिक होती है वो हमारी डिफ़ॉल्ट पोजीशन होती है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, तो बात करते हैं अभी रिलेटिव के बारे में। तो रिलेटिव के से पहले मैं एब्सोल्यूट के बारे में बात करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको कोड को मैं रैप कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक डिव स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं एक डिव एलिमेंट ले लेता हूँ और उसको मैं यहाँ पे क्लास मेंशन कर देता हूँ पोजीशंस, क्योंकि हम अभी पोजीशंस के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। आ, तो ठीक है, यहाँ पे आई आ जाएगा पोजीशंस, ठीक है। तो इसके अंदर मैं यहाँ पे एक डिव ले लेता हूँ और उसका उसको क्लास दे देता हूँ पेरेंट, ठीक है फ्रेंड्स। और पेरेंट्स के अंदर मैं यहाँ पे एक डिव ले लेता हूँ और यहाँ पे उसको क्लास दे देता हूँ मैं चाइल्ड, ठीक है। तो ये हमारा पेरेंट एलिमेंट हो गया और ये हमारा चाइल्ड एलिमेंट हो गया, ठीक है। इसके अंदर मैं अभी कुछ भी नहीं लिखूंगा, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे पेरेंट को मैं, जो पेरेंट क्लास है हमारी उसको मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, ठीक है। और ये हमारी पोजीशंस के अंदर है तो मैं इसको भी पोजीशंस को भी मेंशन कर देता हूँ ताकि जो हमने ऊपर C S S का कोड लिखा है उस उससे कुछ क्लैश ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि जो हमने पेरेंट लिया है उसको मैं थोड़ी सी विड्थ दे देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने विड्थ दे दी फाइव हंड्रेड पिक्सल दे देता हूँ एंड हाइट भी मैं यहाँ पे फाइव हंड्रेड पिक्सल दे देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। एंड यहाँ पे मैं एक बॉर्डर दे देता हूँ इसको, थोड़ा सा लाइट कलर का बॉर्डर दे देता हूँ मैं यहाँ पे सी सी का दे देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम चेक करते हैं तो देखिए हमारे पास यहाँ पे बॉर्डर आ गया है यहाँ पे एक, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास ऊपर ये ग्रे कलर भी आ रहा है, तो ये ग्रे कलर क्यों आ रहा है? आ, क्योंकि हमने यहाँ पे चाइल्ड एलिमेंट लिया है, ये हमने टॉप पे भी ले रखा है। तो मैं इसको चाइल्ड वन कर देता हूँ, चाइल्ड चाइल्ड वन कर देता हूँ इसको मैं, ठीक है। और इसको सेव कर देता हूँ तो देखिए चला गया कलर, ठीक है। और यहाँ पे मैं आ, क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है, ऐसे, ओके, अब ठीक है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हमारा एक डिव बन गया, ठीक है। इसको अभी मैं क्या करता हूँ कि जो स्क्रीन है हमारी उसको मैं उसके थोड़ा सेंटर कर देता हूँ, ठीक है। तो हम देखिए किसी भी एलिमेंट को अगर हमने स्क्रीन के सेंटर करना है तो हम क्या करते हैं, मार्जिन यूज़ करते हैं, ठीक है। मार्जिन, मैं यहाँ पे मार्जिन लेफ्ट लिख दूंगा और मार्जिन ऑटो कर दूंगा, ठीक है, ठीक है। तो मैं सेव कर दिया तो देखिए हमारे जो एलिमेंट था वो राइट साइड आ गया, यहाँ पे राइट साइड पे आ गया। तो अब मैं क्या करूँगा कि मार्जिन राइट लूँगा यहाँ पे और ऑटो कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए अब हमारा जो ये एलिमेंट है ये बिल्कुल स्क्रीन के सेंटर आ गया है, ठीक है। मैं चाहूँ तो इसको एक ही सिंगल लाइन में भी लिख सकता हूँ, मार्जिन जीरो ऑटो, ठीक है। तो ज़ीरो क्या किया मैंने, टॉप एंड बॉटम से मार्जिन ज़ीरो कर दिया, लेफ्ट राइट से मैंने ऑटो कर दिया, ठीक है। तो हमारे पास सेम रिजल्ट आ गया यहाँ पे फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी हमने क्या किया है, अभी हमने एक एलिमेंट क्रिएट कर लिया है, ठीक है, और उसको स्क्रीन के सेंटर कर लिया है। तो फ्रेंड्स ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए हम अभी यहाँ पे जो हमने चाइल्ड वन लिया है इस पे हम पोजीशन एब्सोल्यूट यूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पे हमारी पोजीशन स्टैटिक तो हमारी डिफ़ॉल्ट होती है, रिलेटिव अभी अभी मैं थोड़ी देर में बताने वाला हूँ आपको। तो अभी हम एब्सोल्यूट के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे, पोजीशन एब्सोल्यूट के बारे में, ठीक है। तो मैंने यहाँ क्या किया, चाइल्ड जो हमारा चाइल्ड वन था उसको मैंने यहाँ पे पोजीशन एब्सोल्यूट दे देता हूँ। यहाँ पे मैं पोजीशन एब्सोल्यूट दे दिया, ठीक है। मैं अभी रिजल्ट पे चलता हूँ हमारे, और मैंने इसको यहाँ पे सेव कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसको विड्थ भी दे देता हूँ, ठीक है। विड्थ दे देता हूँ मैं इसको फिफ्टी पिक्सल, यहाँ पे मैंने फिफ्टी पिक्सल इसको विड्थ दे दी और हाइट दे देता हूँ फिफ्टी पिक्सल, ताकि हमें ये देखिए बैकग्राउंड कलर मैं इसको रेड दे देता हूँ या फिर मैं ब्लैक दे देता हूँ इसको, ठीक है। इसको मैंने ब्लैक दे दिया। तो देखिए यहाँ पे हमारा आपको दिख रहा होगा कि एक एलिमेंट दिख रहा है, ठीक है, हमारा जो हमें क्रिएट किया हमने। तो यहाँ पे हमने पोजीशन मैंने इसको एब्सोल्यूट दे दिया है, ठीक है। तो हमें ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसे मैं इसको लेफ्ट करूँगा, देखिए लेफ्ट में ज़ीरो करता हूँ इसको, जैसे मैं लेफ्ट ज़ीरो करता हूँ तो देखिए ये यहाँ पे टच हो रहा है। अगर मैं आपको फुल स्क्रीन करके दिखाऊँ तो देखिए ये ना जो हमारी स्क्रीन है ये अभी उसको फॉलो कर रहा है, हमारे बॉक्स को फॉलो नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पे जो हमारा बॉक्स हमने बनाया है उसको फॉलो नहीं कर रहा, ये आ, इसको स्क्रीन को फॉलो कर रहा है, ठीक है। मैं इसको फिर से छोटा कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी क्या कर रहा है, ये बॉक्स स्क्रीन को फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो देखिए मैंने अभी यहाँ पे लेफ्ट लिखा तो ज़ीरो कर दिया, तो लेफ्ट साइड पे आ गया। तो राइट करता हूँ, अगर मैं राइट ज़ीरो करता हूँ तो देखिए ये राइट साइड पे चला गया है, ठीक है। तो ये अभी स्क्रीन को फॉलो कर रहा है, बट हमारे यहाँ पे जो बॉक्स दिया है उसको फॉलो नहीं कर रहा। तो हम चाहते हैं कि ये हमारे बॉक्स को फॉलो करे, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा पेरेंट है यहाँ पे, तो उसको हम position relative दे देंगे, ठीक है। जैसे ही हम position relative देंगे तो ये हमारे बॉक्स को फॉलो करने लग जाएगा। ये देखिए मैं बॉक्स का थोड़ा बॉर्डर ना ज़्यादा दे देता हूँ, थ्री पिक्सल दे देता हूँ, ठीक है। तो हमारा प्रॉपर दिखे हमें बॉर्डर, ओके। तो फ्रेंड्स देखिए जैसे ही मैंने position relative दी यहाँ पे, तो ये जो हमारा चाइल्ड था, ठीक है, चाइल्ड एलिमेंट था, वो अब अपने पेरेंट को फॉलो करने लग गया है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे position relative नहीं देता हूँ तो वो स्क्रीन को फॉलो करेगा, ठीक है। जो हमारी स्क्रीन है, जो भी हमारा व्यू पोर्ट है पूरा स्क्रीन का, उसको फॉलो करेगा, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि हमारे पेरेंट को फॉलो करे, उसके लिए हम हमें यहाँ पे पेरेंट में position relative देना पड़ेगा, ठीक है उसको, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ से देखिए अब हम स्टार्ट करते हैं position relative का। आपको पता चल गया, रिलेटिव में भी आप टॉप लेफ्ट यूज़ कर सकते हो। देखिए यहाँ पे मैं टॉप यूज़ करता हूँ, हंड्रेड पिक्सल कर देता हूँ, तो हमारा बॉक्स थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही लेफ्ट भी यूज़ कर सकते हो आप, लेफ्ट यूज़ करते हो तो यहाँ पे आप मान लीजिए हंड्रेड पिक्सल दे देते हो, थोड़ा सा ये राइट साइड पे चला जाएगा। लेकिन अभी हम position relative में टॉप और जो लेफ्ट की प्रॉपर्टीज़ हैं वो यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ठीक है, पेरेंट में हमने दे दिया position relative और हमने चाइल्ड में दे दिया position absolute, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए अभी मुझे ये जो ब्लैक बॉक्स दिख रहा है आपको छोटा सा ये वाला, ये मुझे यहाँ पे चाहिए, राइट पे चाहिए, ठीक है। तो देखिए अभी मैं यहाँ पे देखिए बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट जो एलिमेंट होता है लेफ्ट ही होता है, टॉप ज़ीरो लेफ्ट ज़ीरो। तो मैं यहाँ पे अगर मैं टॉप ज़ीरो लिख दूंगा और लेफ्ट ज़ीरो लिख दूंगा तो देखिए कुछ भी डिफरेंस नहीं आएगा इसमें। देखिए यहाँ पे कुछ भी डिफरेंस नहीं आया क्योंकि ये हमारा बाय डिफ़ॉल्ट है। आ, ये जो top left right bottom property है ये पोजीशंस के साथ ही यूज़ होती हैं, ठीक है। तो अभी हम देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये हो गया हमारा टॉप लेफ्ट।
तो हम मैं चाहता हूँ कि ये जो ब्लैक बॉक्स है ये हमारा ना यहाँ पे राइट साइड पे आ जाए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, देखिए टॉप तो मैं ज़ीरो रहने दूंगा, लेकिन ये यहाँ लेफ्ट की जगह मैं राइट कर दूंगा। जैसे ही मैं यहाँ पे राइट करता हूँ तो देखिए हमारा एलिमेंट यहाँ पे राइट पे आ गया, टॉप राइट, ठीक है, टॉप जीरो राइट जीरो पे आ गया, ठीक है। तो देखिए अभी ये बॉक्स मुझे यहाँ पे चाहिए, बिल्कुल बॉटम पे चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, तो उसके लिए मुझे राइट तो जीरो चाहिए, लेकिन टॉप को मैं यहाँ पे बॉटम कर दूंगा, तो हमारा ये बॉटम आ जाएगा। तो अभी इसकी पोजीशन क्या है, राइट जीरो बॉटम जीरो, ठीक है। तो अभी ये जो बॉक्स है मुझे यहाँ पे चाहिए, इस साइड पे चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे उसको बॉटम जीरो रहने दूंगा, पर यहाँ पे लेफ्ट जीरो कर दूंगा उसको मैं। तो देखिए ये बॉक्स हमारा यहाँ पे आ गया, ठीक है। अगर देखिए यहाँ पे मैं फिर से इसको टॉप जीरो कर देता हूँ और लेफ्ट जीरो करता हूँ तो हमारा बॉक्स वापस अपनी जगह पे आ गया जहाँ से उसने स्टार्ट किया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आपको अभी क्लियर हो गया होगा, अभी तक जो हमने काम किया है वो आपको क्लियर होगा, ठीक है, कि हम एक एलिमेंट को कैसे पोजीशन कर सकते हैं, left side, top left, top right and right bottom and left bottom पे कैसे सेट कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए मैं फिफ्टी परसेंट दे दिया टॉप से, तो देखिए टॉप से ये फिफ्टी परसेंट नीचे आ गया है। और अगर मैं लेफ्ट से भी फिफ्टी परसेंट दे देता हूँ तो देखिए लेफ्ट साइड से भी ये फिफ्टी परसेंट आ गया है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने टॉप से फिफ्टी परसेंट दे दिया और लेफ्ट से फिफ्टी परसेंट दिया है। तो लेकिन ये जो हमारा बॉक्स है ये सेंटर नहीं लग रहा है, देखिए ये प्रॉपर सेंटर नहीं लग रहा है हमारे इस बॉक्स के। तो उसके लिए देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि यहाँ पे हम transform property यूज़ करेंगे एलिमेंट को सेंटर करने के लिए, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे transform property यूज़ करेंगे ताकि जो हमारा ये चाइल्ड एलिमेंट है ये पेरेंट बॉक्स के बिल्कुल सेंटर में आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे लिखूंगा ट्रांसफॉर्म, यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा ट्रांसलेट, ठीक है, यहाँ पे ट्रांसलेट यूज़ करूँगा। और देखिए हमने यहाँ से टॉप से फिफ्टी परसेंट दिया है, तो मैं यहाँ से टॉप से यहाँ पे देखिए हमारे पास अब पोजीशन होती है एक्स एंड वाई, ठीक है, ऐसे पोजीशन होती है। तो एक्स जो है हमारी वो मैं माइनस फिफ्टी परसेंट दे दूंगा, ठीक है, और यहाँ से टॉप से भी मैं माइनस फिफ्टी परसेंट दे दूंगा। तो जैसे मैं सेव करूंगा तो देखिए फ्रेंड हमारा जो है एलिमेंट बिल्कुल सेंटर में आ गया है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट ने क्या किया, जो भी हमारा बॉक्स का साइज़ है, ठीक है, जो भी हमारा बॉक्स का साइज़ है उसका फिफ्टी परसेंट उसने माइनस कर दिया और टॉप टॉप से भी उसका फिफ्टी परसेंट माइनस कर दिया, तो हमारा ये बॉक्स बिल्कुल सेंटर में दिख रहा है, ठीक है। तो ऐसे करके हम transform property यूज़ कर सकते हैं अपने एलिमेंट को बिल्कुल सेंटर करने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इस transform property को कमेंट कर देता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं यहाँ से टॉप ज़ीरो और लेफ्ट ज़ीरो कर देता हूँ, ठीक है।
ओके, क्लियर है अभी तक? जो उम्मीद करता हूँ जो मैंने अभी तक बताया है वो आपको क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स हम देखते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्या है। देखिए हमने स्टैटिक, रिलेटिव और यहाँ पे एब्सोल्यूट है, जो ये तीन पोजीशन यहाँ पे कवर कर ली हैं। लेकिन यहाँ पे जो ट्रांस और यहाँ पे हमने transform property का यूज़ करके देख लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम अब हम यूज़ करेंगे z-index, ठीक है। तो z-index भी हमारा पोजीशंस के साथ ही यूज़ होता है। तो z-index use करके देख लेते हैं एक बार हम यहाँ पे। तो देखिए z-index क्या होता है कि उससे आप किसी एलिमेंट का इंडेक्स सेट कर सकते हो, माइनस में या फिर प्लस में। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमने यहाँ पे चाइल्ड एलिमेंट लिया है, मैं इसको यहाँ पे डुप्लीकेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे डुप्लीकेट डुप्लीकेट कर लिया और यहाँ पे मैं कर देता हूँ टू और यहाँ पे भी मैं कर देता हूँ थ्री, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं यहाँ पे देखिए जो हम हमारी जो कॉमन प्रॉपर्टी है ना, ये तीन प्रॉपर्टी हमारी कॉमन है, ठीक है। सॉरी ये फोर प्रॉपर्टी हैं जो हमारी ये कॉमन है। तो इसको क्या करूँगा मैं, एक यहाँ पे चाइल्ड एलिमेंट ले लेता हूँ, ठीक है, चाइल्ड एलिमेंट, ठीक है। और यहाँ पे कॉमन प्रॉपर्टी डाल देता हूँ और इस कॉमन प्रॉपर्टी को मैं यहाँ पे कॉपी करके तीनों जो हमारे हैं चाइल्ड है उसमें ऐड कर देता हूँ। ये हमारी कॉमन प्रॉपर्टी है। और बाकियों में क्या करेंगे हम थोड़ी सी डिफरेंट वाली यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और पेस्ट कर लेता हूँ जैसे हमने एलिमेंट्स को कॉपी किया है HTML में। और यहाँ पे मैं सेट कर देता हूँ टू, ठीक है। और यहाँ पे मैं सेट कर देता हूँ थ्री, ठीक है। इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ से भी, इसको भी रिमूव कर देता हूँ यहाँ से मैं, ठीक है। तो हमारा कोड थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हम अब क्या करेंगे, जो हम जो हमारा जो सेकंड चाइल्ड है उसको मैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, रेड कलर दे देता हूँ, ठीक है। और जो थर्ड वाला है उसको भी मैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, यहाँ पे मैं इसको ब्लू दे देता हूँ। क्लियर है फ्रेंड्स? तो देखिए अभी हमें ब्लू कलर का दिख रहा है, लेकिन बाकी के जो टू हैं ब्लैक एंड रेड वो नहीं दिखाई दे रहे हैं एलिमेंट्स। तो उसके लिए हम देखिए क्या करेंगे यहाँ पे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो टॉप है हमारा चाइल्ड टू है जो हमारा, उसको हम टॉप से फिफ्टी पिक्सल दे देते हैं। आ, हमने विड्थ दे के ट्वेंटी फाइव पिक्सल दे देता हूँ मैं इसको यहाँ पे, और यहाँ पे भी ट्वेंटी फाइव पिक्सल सेट कर देता हूँ। और यहाँ पे जो थर्ड वन है उसको मैं फिफ्टी पिक्सल दे देता हूँ और इसको भी मैं लेफ्ट से फिफ्टी पिक्सल सेट कर देता हूँ। तो हमें कुछ ऐसे दिख, दिख रहा है अभी जो हमारे थ्री एलिमेंट्स हैं वो हमें ऐसे दिखाई दे रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो देखिए मुझे जो यहाँ पे जो रेड कलर का जो चाइल्ड एलिमेंट है हमारा, उसको मुझे क्या चाहिए, ब्लैक के पीछे चाहिए वो मुझे, ठीक है। वो एलिमेंट मुझे रेड कलर का जो एलिमेंट है वो मुझे ब्लैक एलिमेंट के पीछे चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या यूज़ करूँगा, यहाँ पे z-index use करूँगा, ठीक है। तो z-index हमारा बाय डिफॉल्ट क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, माइनस वन कर दूंगा। देखिए मैं जीरो करता हूँ, सेव करता हूँ, कोई डिफरेंस नहीं आया। यहाँ पे मैं माइनस वन कर देता हूँ, तो जैसे ही मैं माइनस वन कर देता हूँ तो देखिए ये जो हमारा रेड वाला था ना वो ब्लैक के पीछे चला गया है, ठीक है। अब मुझे ये जो ब्लू वाला है ये मुझे रेड के पीछे चाहिए, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फिर से अगेन मैं यहाँ पे z-index यहाँ पे मेंशन करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं z-index z-index दोबारा मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मैं माइनस देखिए वन करता हूँ तो आ, कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे मैंने z-index minus पहले से इसको दे रखा है, ठीक है। तो हमें इसको z-index to देना पड़ेगा ताकि ये रेड के पीछे चला जाए। तो देखिए यहाँ पे ब्लैक हमारा सबसे ऊपर आ गया है और फिर उसके नीचे रेड है और उसके नीचे ब्लू है। तो ऐसे करके आप z-index का यूज़ करके उनकी आप सेट कर सकते हो कि किस आ, को, कौन सा एलिमेंट आपको ऊपर चाहिए और कौन सा एलिमेंट आपको नीचे चाहिए, ठीक है। तो ऐसे करके आप z-index का यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हमने static, relative, absolute, Z index, transform ये पांच प्रॉपर्टी यूज़ करके देख लिए हैं। अब हम यूज़ करेंगे फिक्स्ड, फिक्स्ड का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब फिक्स्ड देख लेते हैं एक बार हम कैसे यूज़ करेंगे। तो एक बार मैं इसको यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूँ, यहाँ से कमेंट कर देता हूँ इसको, ठीक है, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ यहाँ से। और यहाँ पे मैं एक नया डिव ले लेता हूँ, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ हेडर ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हेडर होता है हमारी वेबसाइट में, तो मैंने यहाँ पे हेडर टैग ले लिया, सेव कर देता हूँ इसको मैं। और इस हेडर हेडर को मैं पोजीशन से, हमारी पोजीशंस के अंदर हमारा हेडर है, ठीक है। तो इसको भी मैं यहाँ पे विड्थ दे देता हूँ, मैं एट्टी परसेंट दे देता हूँ विड्थ, और देखिए और हाइट दे देता हूँ मैं इसको फिफ्टी पिक्सल। और बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ मैं इसको रेड, ब्लैक कलर दे देता हूँ, ठीक है। देखिए मैंने ब्लैक कलर दे दिया। यहाँ पे हमने इसको एट्टी परसेंट दिया है, मैं यहाँ पे इसको हंड्रेड परसेंट दे देता हूँ, चलो हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो गया, ठीक है। यहाँ पे अब मुझे स्क्रॉल बार चाहिए। स्क्रॉल बार के लिए मैं क्या करूँगा, एक यहाँ पे स्पेसर ले लेता हूँ, या फिर मैं क्या करता हूँ, ये जो हमारी पोजीशंस है इसी को हाइट दे देता हूँ यहाँ पे मैं, ठीक है। आ, तो इसको मैं पोजीशंस यहाँ पे हाइट दे देता हूँ, टू थाउजेंड पिक्सल दे देता हूँ, ठीक है। और देखिए यहाँ पे हमारे पास स्क्रॉल आ गया है, ये ये स्क्रॉल आ गया हमारे पास। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ देखिए क्या हो रहा है कि जैसे ही मैं स्क्रॉल करता हूँ हमारा जो हेडर है वो स्क्रॉल के साथ मूव हो जाता है। बट मैं चाहता हूँ कि मैं स्क्रॉल करूँ बट हेडर मूव नहीं होना चाहिए, हेडर फिक्स हो जाए, ठीक है। तो उसको हेडर को फिक्स करने के लिए हम यहाँ पे फिक्स्ड प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जो हेडर है हमारा उसकी पोजीशन मैं यहाँ पे फिक्स्ड कर देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स जैसे ही मैंने फिक्स्ड किया, अब मैं यहाँ पे स्क्रॉल करूँगा तो हमारा हेडर देखिए वहाँ सेम पोजीशन पे रहेगा। देखिए मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ लेकिन हमारा जो हेडर है वो सेम पोजीशन पे है, ठीक है। देखिए अगर मैं हेडर के नीचे कुछ और आपको टेक्स्ट लिख के दे देता हूँ, यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिख देता हूँ, लॉरम इप्सम लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पे मूव करूँगा तो I think यहाँ पे मैं थोड़ा सा बी are tag भी दे देता हूँ ताकि थोड़ा सा हेडर से नीचे आ जाए, क्योंकि हमारा हेडर अभी फिक्स हो चुका है तो वो जो कंटेंट है हमारा हेडर के पीछे आ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बी are tag दे दिए मैंने बहुत सारे, तो देखिए ये आ गया हमारा कंटेंट। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि हमारा जो कंटेंट है वो तो मूव हो रहा है, लेकिन जो हमारा हेडर है वो मूव नहीं हो रहा, ठीक है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो हमारा हेडर है वो यहाँ पे फिक्स हो गया हमारा हेडर, ठीक है। तो ऐसे आप position fixed का यूज़ करके आप यहाँ पे आ, किसी भी एलिमेंट को यहाँ पे फिक्स कर सकते हो, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे फिक्स्ड जो है प्रॉपर्टी वो भी हमने यहाँ पे देख ली है कि कैसे यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप टॉप बॉटम राइट प्रॉपर्टी, ये सारी प्रॉपर्टी आप इसके साथ भी यूज़ कर सकते हो फिक्स्ड के साथ। जैसे मैंने टॉप से हंड्रेड पिक्सल दे देता हूँ तो क्या होगा, टॉप से हंड्रेड पिक्सल नीचे आ जाएगा, लेकिन वो अपनी पोजीशन पे ही रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऐसे करके आप top right bottom left properties भी आप पोजीशन फिक्स्ड के साथ यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है। तो नेक्स्ट फ्रेंड्स देखिए मैं यहाँ पे अभी क्या करता हूँ, जो हमारा फिक्स्ड है उसको मैं यहाँ से आ, इसको कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अब नेक्स्ट हमारे पास है प्रॉपर्टी स्टिकी, ठीक है। तो स्टिकी का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, स्टिकी के लिए देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे एक डिव ले लेता हूँ, ठीक है। मान लीजिए कि मैंने डिव ले ली यहाँ पे कंटेंट, ठीक है। कंटेंट के अंदर मैं दो डिव ले लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ एक लेफ्ट सेक्शन ले लेता हूँ, लेफ्ट सेक्शन, ठीक है। और इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ इसको मैं कर देता हूँ राइट सेक्शन, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैं राइट सेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसके लिए अभी मैं यहाँ फ्लेक्स यूज़ कर लेता हूँ। फ्लेक्स जो है कि मैं आने वाले वीडियोस में आपको बताऊंगा कि फ्लेक्स प्रॉपर्टी सीएसएस में कैसे यूज़ करते हैं। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं फ्लेक्स का यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो फ्लेक्स हम आगे आने वाले वीडियोज़ में पढ़ेंगे कि कैसे यूज़ करते हैं, कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनकी, तो वो हम आगे बात करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। मैंने यहाँ पे डिस्प्ले फ्लेक्स लिख दिया और जो मैं कहता हूँ कि इसके अंदर जो आ, हमारा जितने भी लेफ्ट सेक्शन है, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ लेफ्ट सेक्शन, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉमा डाल के राइट सेक्शन कर देता हूँ यहाँ पे राइट सेक्शन, और यहाँ पे दोनों को मैं यहाँ पे विड्थ दे देता हूँ फिफ्टी परसेंट, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मैंने विड्थ दे दी है और उसको मैं बैकग्राउंड कलर भी दे देता हूँ। मान लीजिए मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे दिया C C C C C colour दे दिया। तो देखिए यहाँ पे आ, हमें बैकग्राउंड कलर दिखाई दे रहा है। लेकिन मैं क्या करता हूँ कि जो बैकग्राउंड कलर है वो राइट वाले को मैं डिफरेंट दे देता हूँ, राइट वाले को मैं कुछ और दे देता हूँ, ठीक है। नहीं तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से राइट हटा ही देता हूँ, ऐसे कर लेते हैं, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। और यहाँ पे मैं इसको वाइट वाइट नहीं बॉर्डर दे देता हूँ काइंड ऑफ, या फिर थोड़ा सा डार्क कलर दे देता हूँ, डी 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 दे देता हूँ, थोड़ा सा लाइट हो जाएगा, ये ठीक है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारा लेफ्ट सेक्शन है और ये हमारा राइट सेक्शन है, ठीक है। इसको मैं थोड़ी सी हाइट भी दे देता हूँ। यहाँ पे हाइट ये कैसे उठा रहे हैं, I think इसको मैं यहाँ पे हाइट भी दे देता हूँ। यहाँ पे हाइट मैं दे देता हूँ इसको तीन सौ पिक्सल, तीन सौ पिक्सल इतनी हो गई, ठीक है, ओके फाइन है। इसको भी मैं तीन सौ पिक्सल दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे लेफ्ट सेक्शन है हमारा, यहाँ पे राइट सेक्शन है। अब मैं क्या करता हूँ, राइट सेक्शन के अंदर मैं एक एलिमेंट और ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे जिसको मैं बोलूँगा स्टिकी एलिमेंट, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, स्टिकी एलिमेंट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम इसको स्टिकी करेंगे, इस एलिमेंट को हम स्टिकी करेंगे, ठीक है। इसको मैं फिर से थोड़ा सा इस एलिमेंट को मैं यहाँ पे इसको मैं फिर से पोजीशंस के अंदर डाल देता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं विड्थ दे देता हूँ फिफ्टी पिक्सल एंड हाइट दे देता हूँ इसको मैं फिफ्टी पिक्सल एंड इसको मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, बैकग्राउंड कलर रेड दे देता हूँ मैं इसको, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा यहाँ पे आ, हमारा स्टिकी एलिमेंट आ गया है, ठीक है। इसको मैं विड्थ थोड़ी सी आ, मैं इसको हंड्रेड पिक्सल दे देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने हंड्रेड पिक्सल दे दिया है, ठीक है, यहाँ पे। और हम अब इस एलिमेंट को स्टिकी पोजीशन देंगे। यहाँ पे मैं लिखता हूँ पोजीशंस एंड यहाँ पे लिख देता हूँ स्टिकी। तो फ्रेंड्स जब भी हम स्टिकी पोजीशन यूज़ करते हैं यहाँ पे, तो उसके साथ हमें टॉप देना ज़रूरी होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए टॉप देना बहुत ही ज़रूरी होता है। मैं टॉप जीरो कर देता हूँ, that's fine है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, देखिए अभी अभी क्या हो रहा है, देखिए अभी जो हमारा हेडर है, हमारा जितना भी कोड होगा, जितने भी सेक्शंस होंगे वो सारे मूव करेंगे स्क्रॉल के साथ। बट जो ये स्टिकी है, जिसको स्टिकी किया है, ये स्क्रॉल नहीं करेगा। देखिए ये स्क्रॉल नहीं कर रहा है, ये वहाँ जाके जैसे ये बिल्कुल टॉप पे पहुँचता है वहाँ जाके स्टिकी हो जाता है, ठीक है। तो देखिए अगर मैं यहाँ को इसको टॉप को थोड़ा सा हंड्रेड पिक्सल दे देता हूँ, मान लीजिए हंड्रेड पिक्सल मैंने यहाँ पे दे दिया, तो ये जैसे टॉप पे जाएगा, मतलब टॉप से ये ऐसे ही स्टिकी रहेगा, ठीक है। ऐसे करके आप टॉप से इसको पोजीशंस भी थोड़ी सी मतलब टॉप से स्पेस देना चाहते हो तो वो भी दे सकते हो, ठीक है। तो देखिए आप ये हमारा बिल्कुल स्टिकी हो गया है, लेकिन ये जो एलिमेंट है स्टिकी कब तक है, कब तक स्टिकी है, जब तक ये जो हमारा स्टिकी एलिमेंट है यहाँ तक नहीं पहुँच जाता। देखिए यहाँ जैसे ही बिल्कुल एंड पे पहुँचेगा तो ये भी स्क्रॉल करने लग जाएगा। हाँ ये देखिए ये भी स्क्रॉल कर गया ऊपर, ठीक है। तो ऐसे करके आप किसी भी एलिमेंट को स्टिकी कर सकते हो, लेकिन वो स्टिकी कब होगा, कहाँ तक होगा, जहाँ तक उसका पेरेंट है, पेरेंट का एरिया है, ठीक है, तब तक स्टिकी होगा, अदरवाइज वो पेरेंट के साथ ही स्क्रॉल कर जाएगा।
ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स कई बार हमें प्रॉब्लम्स आती है कि हम हम अपने एलिमेंट को स्टिकी कर रहे हैं बट वो स्टिकी नहीं हो पा रहा। वो स्टिकी क्यों नहीं हो पा रहा, उसमें क्या इश्यूज हैं, क्यों क्यों स्टिकी नहीं हो पा रहा। तो फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि जो हमारी बॉडी होती है, बॉडी टैग होता है, ठीक है हमारा, यहाँ पे मैं अगर मैं अपना बॉडी टैग सेट कर देता हूँ और बॉडी टैग को ओवरफ्लो स्क्रॉल कर देता हूँ, ओवरफ्लो हिडन कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने हिडन कर दिया, तो अब मैं देखिए स्क्रॉल करूँगा तो देखिए वैसे तो स्क्रॉल बार आ ही नहीं रही है, ठीक है, स्क्रॉल बार नहीं आ रही है वहाँ पे। तो कई बार क्या होता है कि हमने जो हमारा जिसमें हम स्टिकी लगा रहे हैं उसके पेरेंट को अगर हम ओवरफ्लो हिडन कर देते हैं तब भी वो नहीं चलता। कई बार बॉडी में ओवरफ्लो हिडन लगा होता है, या फिर अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे अगर मैं इसके पेरेंट को पोजीशन से लाइक जैसे मैंने यहाँ पे दिया है उसको ओवरफ्लो हिडन कर देता हूँ तब भी हमारा जो है स्टिकी चलना बंद हो जाता है। देखिए अभी क्या है कि हमारा स्टिकी चलना यहाँ पे बंद हो गया है। तो आपको चेक करना पड़ेगा कि कहीं जहाँ पे भी हमने स्टिकी लगाया है उसके किसी पेरेंट को ओवरफ्लो हिडन ना लगा हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको चेक करनी पड़ेगी अगर अगर आपका जो स्टिकी एलिमेंट है वो स्टिकी नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो देखिए अब प्रॉपर स्टिकी हमारा वर्क कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इस इस वीडियो में हमने ये सारे static, relative, absolute, fixed, sticky and Z index and transform property ये सारी हमने कवर कर ली है इसमें। तो फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे वो पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो मुझे, ठीक है, कमेंट करके पूछ सकते हो कोई भी डाउट है आपको, चाहे वो इस वीडियो में वो टॉपिक कवर है या नहीं है। तो आप मुझे H T M L C S S का कोई भी टॉपिक जो आपको डाउट है वो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, एंड लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. And मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ मेरे अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऑल the best.